पुलिस और बदमाशों के बीच मुठवेड का दोर लगातार जारी है जिसके चलते शुकरवार की शाम थाना नई मंडिक पोतवाली पुलिस और बदमाशों के बीच चेकिंग के दोरान फिर मुठवेड हो गई जबकि उसका दूसरा साथी मौके का फायदा उठा कर फरार होने में कामयाब रहा फरार बदमाश के तलाश में पुलिस ने घंटो जंगलों में कॉम्बिंग की मगर कोई सफ़ता हाथ नहीं लगी पुलिस ने खायल बदमाश को उफचार के लिए जिलाशी किस सालने में बिचवा दिया पकड़ गई बदमाश के कपड़े से पुलिस ने एक स्कुटी और एक बिच्टल वर कार्तूस भी बरामत किया है मामला नई मंडिक उतवाली शेतर का है जहां पुलिस को मुखबिर द्वारा सुचना मिली थी कि बाएक सबार दो बदमाश काओ नसीरफूर की और किसी आपरादी घटना को अंजाम देने जा रहे हैं मुखबिर की सुचना पर पुलिस ने बदमाशों की धर पकड़ के लिए शकी गंभ्यान शुरू कर दिया इसी दोरान सामने से आ रहे बदमाशों को पुलिस ने रोकने का इशारा किया मगर वैह हट बड़ा हट में वापस मुर्गर भागने लगे मगर किसम साच छोड़ गई और उनकी स्कूटी फितल गई जिसके बाद पुलिस बदमाशों को पकड़ने के लिए उनकी तरफ दोर पड़ी तो बदमाशों ने पुलिस पार्टी बर फाइलिंग शूर कर दी सुदीर गुमार सिंग ने बताया कि गिरफतार बदमाश पर 15,000 रुपे का इनाम गोशित है जो थाना नई मंडी कोतवाली छेतर से एक लूट की घटना को अंजाम दे कर फरार हुआ था जबकि फरार बदमाश का भी बड़ा आपरादिक इतियास है जिसे जल्द गिरफतार कर लिया जाएगा और फारिंग की गई जिसमें एक बदमाश जो परवीन नाम का है पीरना का रहने वाला है यह घैल हुआ है और एक बदमाश जो खलापार का रहने वाला है वो इसमें फरार हो गया कॉम्मिंग लगातार जारी है और पकड़नी कोशिश की जारी दूसरे बदमास को जो बदमास घैल हुआ है इसके पास से एक सुटी मिली है जो संदिक्द है और दूसरी एक 32 वोर की एक पिस्टल मिली है जिसके अंदर अभी भी लाइव कार्टेज़ भी है और खोका रहे हैं और उनके द्वारा बताया जा रहा था कि हल्की फुल्की छिनेती घटना इनके द्वारा लगातार की जा रही थी तो उससे यह उत्वरस्ट कर रहे है नई मंडी पुलिस्टी परार बदमास के खिलाफ अभी इनाम का मैं पता करूंगा क्योंकि इनाम देखना पड लूट अड़के थी कई मुकदनों सब्सक्राइब